हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम अपने chapter synthetic fibres and plastics का सेकेंड टॉपिक डिस्कस करेंगे and that is synthetic fibres. और इस सेशन में हम अपने एक टाइप के सिंथेटिक फाइबर जो कि है rayon, उसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलो जल्दी से आज के इस सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुँचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन synthetic Fibres के साथ। अब प्रीवियस सेशन में मैंने आपको फाइबर्स का डिटेल समझा दिया था कि एग्जैक्टली फाइबर्स क्या होते हैं, ठीक है, और वो उनको हम किस तरीके से फैब्रिक या क्लॉथ को बनाने में यूज़ करते हैं। तो मैंने आपको सेशन के एंड में एक कंक्लूजन बताया था एक सीक्वेंस के थ्रू। तो वो हमारा सीक्वेंस क्या था कि हमारे पास है क्लॉथ यानी कि फैब्रिक, वो किससे बना है? यार्न से बना है। यार्न किससे बना है? तो थ्रेड को जो है कॉइल कर दिया गया है एक सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर में, रील में, ठीक है। तो जो रील बनती है थ्रेड की उसी को हम कहते हैं यार्न। फिर यार्न से जो है वीविंग या नीटिंग के थ्रू अलग-अलग टाइप के क्लोथ्स को या फैब्रिक को बनाया जाता है। अब सवाल आता है कि ये थ्रेड यानी कि क्लॉथ फैब्रिक किससे बना? यार्न से। यार्न किससे बना? तो, अ, थ्रेड को कॉइल करके, ठीक है। अब सवाल आता है कि ये थ्रेड किससे बना? तो थ्रेड बनता है फाइबर से। फाइबर्स क्या होते हैं? बहुत ही फाइन फिलामेंट्स होते हैं और उनकी अपीयरेंस थ्रेड जैसी होती है, लेकिन फ़र्क क्या होता है कि हमारे जो फाइबर्स हैं वो थ्रेड से भी पतले होते हैं, ठीक है। तो इन सभी फाइबर्स को, बहुत सारे फाइबर्स को एक साथ पकड़ करके ट्विस्ट कर देते हैं, तो आपके पास एक ट्विस्टेड स्ट्रक्चर जो आता है उसी को हम कहते हैं थ्रेड। तो थ्रेड किससे बनता है? लॉन्ग फाइन फिलामेंट या थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर से, जिनको हम कहते हैं फाइबर्स, ठीक है। फिर इसके बाद में फाइबर्स के हमने दो कैटेगरीज पढ़ी थी कि एक होते हैं हमारे नेचुरल फाइबर्स, वहीं होते हैं हमारे पास कुछ Synthetic Fibres. तो नेचुरल फाइबर्स की कहानी मैंने आपको प्रीवियस सेशन में समझा दी थी कि नेचुरल फाइबर्स are those जो कि प्लांट्स और एनिमल से मिलते हैं। तो प्लांट से मिलने वाले क्वेयर है, फ्लैक्स है, इसके अलावा कॉटन है, जूट है, ये सब क्या है? नेचुरल फाइबर्स यानी कि प्लांट से मिलने वाले फाइबर्स हैं। अगर हम बात करें एनिमल से मिलने वाली फाइबर्स की तो वूल हो गया, सिल्क वगैरह हो गया, ये सब एनिमल से मिलने वाले नेचुरल फाइबर्स हैं, ठीक है। फिर मैंने आपको वहाँ पे ये भी समझाया था कि फाइबर्स तक की तो स्टोरी हमें समझ में आई कि फाइबर्स क्या होते हैं, है ना, और उनसे कैसे हम यूज़ कर सकते हैं फैब्रिक या क्लॉथ को बनाने में। लेकिन अगर मैं फाइबर के कॉम्पोजिशन की बात करूं तो हमारे फाइबर्स किस चीज़ के बने होते हैं, क्या उनकी कॉम्पोजिशन होती है। तो मैंने आपको वहाँ पे समझाया था प्रीवियस सेशन में कि हमारे फाइबर्स बने होते हैं पॉलीमर से। पॉलीमर मतलब क्या कि एक बड़ा सा मॉलिक्यूल जिसको बनाया है बहुत सारे छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स ने, ठीक है। तो जो बड़ा सा मॉलिक्यूल है आपका उसको हम कहते हैं पॉलीमर, और इसी पॉलीमर से फाइबर्स हमारे बने रहते हैं, ठीक है।
और जो बड़ा सा मॉलिक्यूल बना है आपके पास जिसको आप पॉलीमर बोल रहे हो, तो उस बड़े से मॉलिक्यूल को बनाने के लिए जो बहुत सारे छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स लगे हैं उनको हम कहते हैं मोनोमर्स। ठीक है, तो ये मोनोमर्स क्या होती हैं? स्मॉल रिपीटिंग यूनिट्स होती हैं। इन स्मॉल यूनिट्स को हम रिपीट करते जाते हैं, करते जाते हैं, करते जाते हैं और लंबी लंबी चेन्स बना देते हैं या एक बड़ा सा मॉलिक्यूल बना देते हैं। तो इस बड़े से मॉलिक्यूल को ही हम पॉलीमर कहते हैं। मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था मोतियों के नेकलेस का कि आपके पास जो पर्ल नेकलेस है वो क्या है, एक पॉलीमर है। ठीक है, और इस पॉलीमर को बनाने के लिए आप क्या यूज़ करते हो, मोतियों का यूज़ करते हो। तो इंडिविजुअल पर्ल या इंडिविजुअल मोती जो है आपके पास वो क्या है, एक मोनोमर है। तो जब आप मोतियों को कंबाइन करते हो तो नेकलेस बनता है। सिमिलरली जब आप मोनोमर्स को कंबाइन करोगे तो आपके पास क्या आएगा, पॉलीमर आ जाएगा। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए मैंने आपको बताया था कि आपके पास क्या है, एक कॉटन फाइबर है। कॉटन फाइबर किसका बना होता है, एक नेचुरल पॉलीमर का बना होता है और उस नेचुरल पॉलीमर को हम कहते हैं क्या, सेल्यूलोज। सेल्यूलोज मतलब क्या, मोतियों का हार, यानी कि एक बड़ा मॉलिक्यूल। तो सेल्यूलोज एक बड़ा मॉलिक्यूल है, एक मोतियों का हार है, एक पॉलीमर है। तो डेफिनेटली इस पॉलीमर को बनाने वाले कोई मोनोमर्स होंगे। मोनोमर्स कौन थे, ग्लूकोज के मॉलिक्यूल्स थे। ग्लूकोज की स्मॉल यूनिट्स होती हैं जो कि रिपीट होती जाती है, होती जाती हैं और एक बड़ा सा मॉलिक्यूल बन जाता है ग्लूकोज की मॉलिक्यूल्स के कॉम्बिनेशन से। इस बड़े से मॉलिक्यूल को हम कहते हैं क्या, सेल्यूलोज। और इसी सेल्यूलोज को हम बोलते हैं पॉलीमर, नेचुरल पॉलीमर है। और नेचुरल क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ये जो सेल्यूलोज है ना, ये प्लांट सेल्स में मिलता है। मैंने आपको बताया था कि प्लांट सेल्स के पास दे हैव सेल वॉल और सेल वॉल बनी होती है उनकी सेल्यूलोज से। तो प्लांट से मिलने वाला जो भी प्रोडक्ट है उसके पास प्लांट सेल की सेल वॉल तो होगी, है ना। हमने देखा था कि जो हमारा कॉटन के जो फाइबर्स होते हैं वो कहाँ से मिलता है हमें, कॉटन के प्लांट के जो फ्रूट्स होते हैं जिनको हम कॉटन सीड कहते हैं, उनमें से हमको जो है कॉटन फाइबर्स जो हैं मिलते हैं। ठीक है, तो अगर कॉटन के प्लांट में सेल वॉल है, आ, उसमें सेल्यूलोज है, तो कॉटन का जो फ्रूट निकल के आया है उसमें भी सेल्यूलोज होगा। ठीक है, तो उस सेल्यूलोज रिच कॉटन के फ्रूट से जब आप सेल्यूलोज के फाइबर्स निकालोगे तो वो फाइबर्स के किसके बने होंगे, सेल्यूलोज के ही तो बने होंगे ना। तो इसीलिए हम सेल्यूलोज को नेचुरल पॉलीमर कहते हैं क्योंकि वो नेचुरली नेचर में एग्जिस्ट करता है, प्लांट की सेल वॉल में प्रेजेंट होता है। ठीक है, तो फाइबर्स हमारे जो कॉटन फाइबर्स हैं वो किसके बने होते हैं, नेचुरल पॉलीमर सेल्यूलोज के बने होते हैं। सेल्यूलोज को कौन बनाता है, ग्लूकोज बनाता है। ठीक है, तो ये पूरा आपको सीक्वेंस समझ में आया होगा ना। अब हम बात करते हैं हमारे Synthetic Fibres के बारे में कि आखिर Synthetic Fibres की हमें ज़रूरत क्यों पड़ गई। देखो, ज़रूरत इसलिए पड़ी है क्योंकि आ, हमको जो ना, हमारी जो ह्यूमन डिमांड्स है ना, वो कभी भी जो है ना हंड्रेड परसेंट तरीके से सेटिस्फाई नहीं हो सकती है। कैसे? हमारे जितने भी आज हमारे पास कॉटन फाइबर्स हैं, उनसे जो कॉटन या नेचुरल फाइबर्स जो हैं, और उन नेचुरल फाइबर्स से जो भी नेचुरल क्लॉथ बनते हैं, फैब्रिक बनते हैं, तो हम उनसे you know satisfied नहीं हैं। कैसे? कभी हमको वो महंगे लगते हैं कि वो इतने महंगे, स्पेशली सिल्क के जो कपड़े होते हैं वो इतने महंगे हैं कि you know हम उनको ख़रीद ही नहीं सकते हैं। कॉटन के कपड़े भी काफ़ी कभी कभी महंगे आते हैं। ऊन के कपड़े भी जो अच्छी क्वालिटी की शीप की फ़र से जो बाल से जो वूल बनती है वो बहुत महंगी होती है, है ना। तो कई बार ऐसा होता है कि जो हमारे पास नेचुरल फैब्रिक्स वगैरह हैं वो हमको बहुत you know महंगे लगते हैं, अफोर्ड हम उनको नहीं कर सकते। फिर कभी-कभी हमको लगता है कि अगर हम पैसा खर्च करके ख़रीद ही रहे हैं उनको, इतनी महंगी चीज़ों को, तो उनको थोड़ा सा ड्यूरेबल होना चाहिए, यानी कि रफ एंड टफ होना चाहिए। अब अगर आप सिल्क के कपड़ों को सोचो कि आप डेली बेसिस पे जो है ना डेली वेयर के फॉर्म में उसको पहन रहे हो, तो आपको क्या लगता है सिल्क क्या इतना रफ एंड टफ है कि आप उसको रोज़ पहन सकते हो? बिल्कुल भी नहीं। सिल्क बहुत ही डेलिकेट होता है। सिल्क से बनने वाले जो कपड़े होते हैं वो उनको हम पार्टी वेयर कपड़ों में रखते हैं, है ना। एक तो महंगे होते हैं इसलिए, और दूसरा ये कि वो इतने डेलिकेट होते हैं कि बस उनको पहनो, किसी पार्टी में जाओ, अटेंड करो, खाना खाओ और वापस आकर के अपने घर के कपड़ों में आ जाओ, ठीक है। तो यहाँ पे आप बोल सकते हो कि एक ड्यूरेबिलिटी का पॉइंट आया कि अगर हम पैसा खर्च करके कपड़े खरीद रहे हैं तो उनको ड्यूरेबल होना चाहिए। क्या फ़ायदा है इतने महंगे कपड़े खरीद के जो कि महंगे भी हैं और ड्यूरेबल भी नहीं हैं, ज़्यादा चलते भी नहीं हैं, है ना। तो ऐसे कुछ आप बोल सकते हो कि हमारी डिमांड्स हैं या हमारी रिक्वायरमेंट्स हैं जो कि ये सभी नेचुरल फाइबर्स जो है ना ये कहीं ना कहीं फुलफिल नहीं कर पाते। तो क्योंकि हमारी डिमांड इतनी ज़्यादा है तो ये हुआ कि एक काम करते हैं, हम जितनी भी डिज़ायरेबल कैरेक्टरिस्टिक्स चाहते हैं अपनी फाइबर से, अपनी फैब्रिक से, तो उसको फुलफिल करने के लिए हम खुद ही फाइबर बना लेते हैं। मैंने जैसे कि आपको पहले भी बताया था कि जो चीज़ें नेचुरली एग्जिस्ट करती हैं उनमें हमारा बस नहीं होता कि हम जो है ना उसमें अपने मन की चीज़ें ऐड कर दें, लेकिन जिन चीज़ों को हम खुद बनाते हैं, हम खुद सिंथेसाइज करते हैं, उसमें हमारा पूरा बस चलता है कि हाँ कौन कौन सी डिज़ायरेबल कैरेक्टर्स ट्रेट्स हमें चाहिए हैं, कौन से नहीं चाहिए हैं, ठीक है। तो इसी हिसाब से synthetic fibres का कंसेप्ट निकल करके आया। The man made fibres produced from chemical substances are called synthetic fibres. इनको केमिकल सब्सटेंसेस से बनाया जाता है। Synthetic fibres are made in industry by the chemical process called polymerisation. और सिंथेटिक इंडस्ट्रीज को, सॉरी, synthetic Fibres को इंडस्ट्रीज में केमिकल प्रोसेस से बनाया जाता है, जिसे हम कहते हैं क्या, पॉलीमराइजेशन, ठीक है। फिर इसके बाद में a synthetic fibre is a long chain of small units join together. अब जैसे कॉटन फाइबर के मैंने के बारे में मैंने आपको बताया था कि कॉटन फाइबर किसका बना होता है, सेल्यूलोज पॉलीमर का बना होता है, नेचुरल पॉलीमर का। सिमिलरली जब हम बात करते हैं Synthetic Fibres की, तो Synthetic Fibres भी किसके बने होते हैं, पॉलीमर्स के बने होते हैं। लेकिन वो पॉलीमर्स कैसे होते हैं, सिंथेटिक पॉलीमर्स होते हैं, है ना। बेसिकली uh, वो केमिकल कंपाउंड से निकले होते हैं polymers. For example previous session में मैंने आपको बताया था नायलॉन के बारे में, ठीक है। नायलॉन क्या है, एक synthetic फाइबर है, तो उस नायलॉन फाइबर को बनाने वाला जो पॉलीमर है उसको हम कहते हैं नायलॉन पॉलीमर, ठीक है। और नायलॉन पॉलीमर कहाँ से आता है, उसको बनाने वाली जो मोनोमर्स है वो कहाँ से निकल के आते हैं, केमिकल कंपाउंड से ही निकल के आते हैं। तो आपके पास केमिकल कंपाउंड है, उससे आपके पास निकले कुछ मोनोमर्स, इन मोनोमर्स से आपने बना दिया एक पॉलीमर, तो वो क्या बन गया, एक केमिकल पॉलीमर बन गया, ठीक है, एक सिंथेटिक पॉलीमर बन गया। और इसी पॉलीमर से आप फाइबर बना देते हो और फाइबर से फैब्रिक बन जाता है, तो वो बन जाता है synthetic fibre. Many small units, अच्छा कहाँ थे हम, a synthetic fibre is a long chain of small units join together. Each small unit is a chemical compound. हर एक स्मॉल यूनिट क्या होती है, मोनोमर की एक केमिकल कंपाउंड होती है जिसको हम ऑर्गेनिक कंपाउंड कहते हैं। बहुत सारी स्मॉल यूनिट्स ज्वाइन करके क्या बना देती हैं, लार्ज सिंगल यूनिट बना देती है जिसको हम कहते हैं पॉलीमर। तो it is man made polymer which forms synthetic fibres. और मैन मेड पॉलीमर होते हैं, इंसानों के द्वारा बनाए गए रहते हैं पॉलीमर्स, उन पॉलीमर से जो है जो फाइबर्स बनते हैं उनको हम कहते हैं synthetic Fibres, ठीक है। Thus a synthetic fiber is a polymer made from the molecules of a monomer और समटाइम्स टू मोनोमर्स। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अगर आपको एक मोती की माला बनानी है तो आप रेड मोती भी ले सकते हो, आप पर्पल मोती भी ले सकते हो। तो अगर आपको पॉलीमर बनाना है तो आप तो अलग अलग टाइप के मोनोमर्स भी ले सकते हो। तो यहाँ पे बोला गया है कि दस अ सिंथेटिक फाइबर एक पॉलीमर होता है जो कि किसका बना होता है, मोनोमर के मॉलिक्यूल्स का, ठीक है। कभी कभी हम बोलते हैं कि दो मोनोमर्स भी लग जाते हैं join together to form long chains. Synthetic fibres are also known as man made fibres और आर्टिफिशियल फाइबर्स। चलो फिर इसके बाद में टाइप्स की, जैसे कि मैंने आपको बोला था कि वैसे तो बहुत सारे टाइप के होते हैं लेकिन सारे आपको पढ़ने नहीं, आपके सिलेबस में नहीं है। चार synthetic Fibres पे हम फोकस करेंगे, rayon, nylon, polyester and acrylic. और आज के इस सेशन में हम rayon को डिस्कस करेंगे कि एग्जैक्टली rayon कैसे बनता है और क्या होता है। तो rayon is a man made fibre जो कि आप बोल सकते हो कि नेचुरल मटेरियल से बना है, सेल्यूलोज से। अब आप बोलोगे कि मैम एक मिनट रुक जाओ, आपने हमको क्या समझाया, नेचुरल वाले प्लांट और एनिमल से मिलते हैं। सिंथेटिक फाइबर के बारे में आपने अभी अभी बताया कि वो वाले पॉलीमर्स जिनको ह्यूमन बींग्स बनाते हैं, मैन मेड पॉलीमर्स जो होते हैं उनसे जब फाइबर्स बनते हैं तो उनको हम सिंथेटिक फाइबर कहते हैं। लेकिन यहाँ पे तो कुछ अलग ही सीन है, यहाँ पे आप बोल रहे हो कि rayon is a synthetic fibre और वहीं आप बोल रहे हो कि वो किससे बना है, वो बना है एक नेचुरल मटेरियल कॉल्ड सेल्यूलोज। और सेल्यूलोज तो हमको पता है कि प्लांट सेल वॉल्स में मिलता है। इसका मतलब क्या कि rayon कहाँ से आया है, प्लांट से आया है, प्लांट की सेल वॉल में जो सेल्यूलोज है उससे आया है। तो उस हिसाब से तो rayon को आप बोल सकते हो कि नेचुरल फाइबर होना चाहिए था, क्योंकि नेचुरल Fibres नेचुरल पॉलीमर से बने हैं, जस्ट लाइक कॉटन, कॉटन बना है सेल्यूलोज से, इसलिए कॉटन फाइबर को हम नेचुरल फाइबर कहते हैं। हमने पढ़ा अभी अभी एक स्टेटमेंट में हमने देखा था कि सिंथेटिक फाइबर को कौन बनाता है, मैन मेड पॉलीमर बनाते हैं।
लेकिन यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि rayon is a synthetic fibre, लेकिन फिर भी वो कैसे बन रहा है, नेचुरल मटेरियल सेलुलोज से बन रहा है। तो ऐसे कैसे पॉसिबल है, कैसे rayon को जो है ना हमने सिंथेटिक फाइबर की कैटेगरी में डाला हुआ है। ठीक है, पढ़ते हैं उसको भी हम पढ़ते हैं आराम से। लेकिन सबसे पहले तो हम ये बात करते हैं कि आखिर rayon आया ही क्यों, फिर rayon का फॉर्मेशन कैसे हुआ वो हम देखते हैं। तो सिल्क की अगर हम बात करें, अगर मुझसे मेरी पर्सनल प्रेफरेंस पूछा जाए नेचुरल Fibres के बारे में कि मुझे कॉटन ज़्यादा पसंद है या मुझे वूल ज़्यादा पसंद है या मुझे क्या पसंद है, तो मेरी पर्सनल चॉइस होगी सिल्क की, कि मुझे सिल्क फाइबर्स बड़े अच्छे लगते हैं और सिल्क के बने जो कपड़े हैं वो बहुत अच्छे लगते हैं, सिल्क फैब्रिक्स वगैरह, सिल्क के कपड़े। ठीक है, अब ऐसा नहीं है कि अकेले मेरी चॉइस ही, मेरी पसंद ही जो है ना सिल्क कपड़ों, सिल्क के कपड़ों की है। एंशियंट टाइम से, बहुत पुराने समय से सिल्क के कपड़े, सिल्क के फैब्रिक जो है काफ़ी ज़्यादा फेमस रहे हैं और आज भी हैं। पुराने ज़माने से लेकर के, एंशियंट टाइम से लेकर के मॉडर्न टाइम्स तक सिल्क का जो आप बोल सकते हो कि जादू है, जो उसका मैजिक है, वो लोगों पे हमेशा रहता ही रहता है, कम नहीं हुआ है। ठीक है, इनफैक्ट अगर मैं बात करूँ कि सिल्क का जो फॉर्मेशन है कि कैसे समझ में आया लोगों को कि सिल्क वर्म से जो है ना उसके कोकून से हमें सिल्क मिल सकता है, ये सबसे पहले चाइना में जो है इसको डिस्कवर किया गया था। लेकिन ऑफ कोर्स उन्होंने इस चीज़ को जो है ना एक सीक्रेट रखा। लोगों ने उनसे पूछा कि भाई आप इतने सुंदर सुंदर फैब्रिक पहनते हो, आखिर ये फैब्रिक किस चीज़ से बने हैं? तो उन्होंने बोला सिल्क से बने हैं। अब सिल्क किससे बनती है वो उन्होंने नहीं बताया, लेकिन बहुत दिनों तक तो सीक्रेट जो है ना सीक्रेट रह नहीं सकता। तो पूरी दुनिया में जो है ना समझ में आ गया कि अच्छा सिल्क किससे बनता है, सिल्क वर्म से बनता है। और एक चीज़ और है कि जो सिल्क है इसको बनाने की प्रोसेस बहुत डिफ़िकल्ट होती है। प्लस जो कोकून है, कोकून में अगर ज़रा सा भी होल हो जाता है तो सिल्क की जो फाइबर्स हैं वो एकदम छोटे छोटे पीसेस में टूट जाते हैं, और अगर इतने छोटे छोटे पीसेस में सिल्क के फाइबर्स टूट जाते हैं तो उनसे थ्रेड बनाना मुश्किल हो जाता है। ठीक है, तो सिल्क की जो क्वालिटी है वो आप बोल सकते हो कि गड़बड़ हो जाती है। तो सिल्क को बनाने की प्रोसेस बहुत आप बोल सकते हो कि डिफ़िकल्ट होती थी। आज के ज़माने में तो फिर भी इतनी टेक्नोलॉजीज़ है, पुराने ज़माने में तो उतनी टेक्नोलॉजीज़ थी भी नहीं, तो आप समझ सकते हो कि कितना मुश्किल होता होता होगा। ठीक है, तो सिल्क को बनाना मुश्किल था, इसलिए सिल्क हम बोलते हैं कि काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव था। आज भी है, पहले और भी था। इतना ज़्यादा एक्सपेंसिव था कि केवल जो अमीर लोग होते थे ना, बिल्कुल एकदम रिच फैमिली के, हाई सोसाइटी वाले, वही पहनते थे, और जो आप बोल सकते हो कि जो नीचे तबके के लोग थे उनको सिल्क दिया ही नहीं जाता था। रिचनेस का आप बोल सकते हो कि एक नो प्रतीक था कि हाँ जो सिल्क के कपड़े पहन रहे हैं मतलब वो क्या है, वो रिच हैं। ठीक है, ऐसा था। अब इसके बाद में नाइनटीन्थ सेंचुरी के एंड तक आते आते ये हुआ कि सिल्क की जो है कमी पड़ रही है। फिर इसके बाद में 1889 में एक फ्रेंच इंडस्ट्रियलिस्ट आए, उन्होंने जो है लार्ज स्केल पे या बोल सकते हो कि इंडस्ट्रियल स्केल पे एक सिंथेटिक फाइबर जो है ना वो लेकर के आए, और वो सिंथेटिक फाइबर जो है लोगों को बड़ा पसंद आया। क्यों पसंद आया? क्योंकि वो सिल्क फाइबर को रिजेंबल का था, क्योंकि सिल्क बहुत महँगा होता था, हर कोई उसको अफोर्ड नहीं कर सकता था, है ना। तो जो हमारे फ्रेंच इंडस्ट्रियलिस्ट आए, उन्होंने 1889 में एक ऐसा फाइबर जो है ना तैयार किया इंडस्ट्रियल स्केल पे, ये भी नहीं कि छोटे मोटे लेवल पे, इंडस्ट्रियल स्केल पे एक ऐसा फाइबर वो लेकर के आए जो कि सिल्क को रिजेंबल करता था, क्योंकि सिल्क काफ़ी लस्ट्रस होता है, काफ़ी शाइनी होता है, काफ़ी स्मूथ होता है, ठीक है। तो ये सभी स्पेशल क्वालिटीज़ रखते हुए उन्होंने एक फाइबर इन्वेंट किया, और वो फाइबर और कोई नहीं, वो था rayon फाइबर। तो फ्रेंच इंडस्ट्रियलिस्ट आए थे 1889 में I guess, और वो rayon को उन्होंने डिस्कवर किया था। बेसिकली जो rayon है वो सिल्क का इमिटेशन होता है, यानी कि सिल्क की कॉपी, जैसे कि इमिटेशन ज्वेलरी होती है ना, कि कुछ गोल्डन ज्वेलरी होती है तो हमको लगता है ये सच के सोने की है, वो सोने की नहीं होती है, वो कुछ आ, आप बोल सकते हो कि आ, अलग ही जो है ना मटेरियल की बनी होती है। तो देखने में हमको लगता है वो है गोल्ड है, लेकिन वो होता नहीं, तो उसको हम इमिटेशन ज्वेलरी कहते हैं, ठीक है। तो वैसे ही जो rayon था वो क्या था, आ, सिल्क का इमिटेशन था, ठीक है। और ये किसने डिस्कवर किया था? हमारे फ्रेंच इंडस्ट्रियलिस्ट ने किया था। फिर इसके बाद में क्या हुआ, लोगों की तो बल्ले बल्ले हो गई। क्यों? क्योंकि उनको सिल्क चाहिए था, सिल्क का जो टेक्सचर है, जो उसकी क्वालिटी है, वो लोगों को पसंद थी। बट प्रॉब्लम क्या था, एक तो ज़्यादा ड्यूरेबल नहीं होता है, उसका जो मेंटेनेंस है वो काफ़ी ज़्यादा रहता है, प्लस वो महंगा भी होता है। तो rayon जो लेकर के आए हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट, उन्होंने इन सभी ड्रॉबैक्स को दूर किया। एक तो क्वालिटी बढ़िया rayon की, सिल्की है, है ना, स्मूथ है, बहुत लस्टर है, बहुत शाइन है, प्लस ड्यूरेबल भी था, प्लस सस्ता भी था। तो सस्ती चीज़ यानी कि एक ऐसी चीज़, अफोर्डेबल चीज़ जो सब अफोर्ड कर सकते हैं, तो अगर वो लोगों को मिल जाए तो फिर लोगों की तो फिर मज़े ही मज़े हैं, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से rayon जो है आप बोल सकते हो कि आया एग्जिस्टेंस में, और तब से लेकर के आज तक rayon चलता ही जा रहा है। बेसिकली rayon बनता किससे है? तो वुड पल्प से बनता है। वुड पल्प मतलब क्या, हम सभी फ्रूट्स खाते हैं कि नहीं खाते हैं? फ्रूट्स का जो पल्प होता है, आपने देखा होगा कि कितना, you know, जैसे कि अगर मैंगो है तो मैंगो कितना पल्पी होता है, ऑरेंजेस है तो ऑरेंजेस कितने पल्पी होते हैं। ज़रा सा आप मैंगो को ऐसे you know आप उसको पिचका दो तो एकदम छप से जो है ना वो पिचक जाएगा, वो कितना पल्पी होता है। वैसे ही वुड से भी एक पल्प निकल के आता है जिसको हम कहते हैं वुड पल्प। अब मैंने आपको क्या बताया, प्लांट के पास होते हैं प्लांट सेल्स, प्लांट सेल्स में होते हैं क्या, उसकी सेल वॉल में सेलुलोज, ठीक है। तो प्लांट से मिलने वाली जो भी चीज़ें होंगी उन सब में प्लांट सेल्स तो होंगे ही ना। अब अगर मैं बोल रही हूँ कि प्लांट से हमें, मुझे क्या मिला है, वुड पल्प मिला है, यानी कि लकड़ी का पल्प मिला है, तो उस लकड़ी के पल्प में भी तो प्लांट सेल्स होंगे। प्लांट सेल्स होंगे मतलब क्या, सेल वॉल होगी, सेल वॉल होगा मतलब क्या, सेल्यूलोज होगा। तो जो जो वुड पल्प निकल कर आया है उसमें भी क्या है, सेल्यूलोज है, ठीक है। अब इस सेल्यूलोज को जो है ना कुछ ट्रीटमेंट करवाया जाता है, कुछ, कुछ सर्टेन केमिकल्स में डाला जाता है। केमिकल्स में डालने के बाद एक सिलेंडर होता है, उस सिलेंडर में हाई प्रेशर में जो बेसिकली उस सिलेंडर के एंड में ना बहुत छोटे-छोटे से होल्स होते हैं, तो उस सिलेंडर में हाई फोर्स के साथ आप बोल सकते हो कि वुड पल्प जो कि केमिकल्स के साथ ट्रीट कर दिया गया है, तो उस ट्रीटेड वुड पल्प को सिलेंडर जिसके एंड में पतले पतले छोटे छोटे से होल्स हैं उस सिलेंडर में से जो है ना पास करवाया जाता है हाई फोर्स के साथ। तो होता क्या है कि ये जो छोटे छोटे से होल्स हैं ना, इनमें से बहुत पतले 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 फाइबर्स जो है निकल के आ जाते हैं। फर्दर इन फाइबर्स को जो है ना फिर से आप बोल सकते हो कि केमिकल्स के साथ ट्रीट किया जाता है और ट्रीटमेंट करने के बाद आपके पास rayon के फाइबर्स आ जाते हैं। तो अब शायद आपको समझ में आया होगा कि क्यों rayon को जो है हम synthetic fibres की कैटेगरी में डाल रहे हैं, ऑल्दो वो आखिर मिल कहाँ से रहा है, सेल्यूलोज से मिल रहा है, है ना। आप बोल सकते हो कि ये मैन्युपुलेटेड सेल्यूलोज है। माना कि मतलब आप इसको कंप्लीटली सिंथेटिक फाइबर भी नहीं बोल सकते हो rayon को, ना ही आप इसको कंप्लीटली नेचुरल फाइबर बोल सकते हो। क्यों? माना सेल्यूलोज से मिलके बना है, ले, लेकिन सेल्यूलोज के मिलने के अलावा उसमें और कितने सारे केमिकल्स डाले गए हैं। वुड पल्प आपने ले लिया, उसके सेल्यूलोज को आपने ले लिया, इसके बाद में आप उसको केमिकल से ट्रीट कराते जा रहे हो, कराते जा रहे हो, कराते जा रहे हो, करा करा करके ही आपके पास एक नया फाइबर आया है। तो ना ये कम्प्लीटली सिंथेटिक फाइबर हो सकता है क्योंकि सेलुलोज इसमें मिला हुआ है, ना ही कम्प्लीटली ये नेचुरल फाइबर हो सकता है क्योंकि इसमें केमिकल्स मिले हुए हैं। तो इसको हम सेमी सिंथेटिक फाइबर भी कहते हैं, ठीक है। और इसका दूसरा नाम होता है आर्टिफिशियल सिल्क। क्यों? मैंने आपको बताया ना कि ये सिल्क का इमिटेशन होता है, ठीक है। तो अब थोड़ा सा और इसको हम डिटेल में पढ़ लेते हैं कि silk is a natural fibre obtained from silk worms. The fabric और कपड़ा जो कि मेड होता है नेचुरल सिल्क फाइबर से वो बहुत ही कॉस्टली होता है, but the beautiful texture, feel, appearance and shine of natural silk fibre is very costly. So attempts were made, ये लाइन रिपीट हो गई, उसको आप कैंसिल कर देना। So attempts were made to make silk artificially which would be cheaper than the natural silk. जैसे कि मैंने आपको बताया कि natural silk shine, appearance, feel बहुत सॉफ्ट होता है, बहुत स्मूथ होता है, है ना, शाइनी होता है, सब कुछ होता है, लेकिन भाई कॉस्टली है। तो अटेम्प्ट्स किए गए कि एक you know आर्टिफिशियल सिल्क हम लेकर के आए जो कि नेचुरल सिल्क से कैसा हो, सस्ता हो, ताकि उसको हम खरीद सकें। Towards the end of 19th century, scientists were successful in obtaining fibers having properties similar to that of silk. और 19th century के एंड तक साइंटिस्ट को जो है ना सक्सेसफुल वो हो गए आर्टिफिशियल या सिल्क जैसे फाइबर को आ, बनाने में, और इस फाइबर को बोला गया क्या, rayon. तो rayon is often regarded as artificial silk. फिर नेक्स्ट क्या है, rayon is a man made fibre prepared from a natural raw material. Man made है लेकिन मिलता कहाँ से है, इसका ओरिजिन कहाँ से हुआ है, तो नेचुरल रॉ मटेरियल सेल्यूलोज से ही हुआ है और इसके ऊपर केमिकल ट्रीटमेंट करवाया जाता है। The cellulose required for making rayon is obtained from wood pulp. और जिस सेल्यूलोज की रिक्वायरमेंट होती है rayon को बनाने के लिए वो कहाँ से ऑब्टेन किया जाता है, वुड पल्प से किया जाता है। So we can also say that ये rayon है, rayon is obtained by the chemical treatment of wood pulp, यानी कि वुड पल्प जिसमें कि सेल्यूलोज होता है, which contain cellulose, उसका केमिकल ट्रीटमेंट कराया जाता है और उसकी हेल्प से ही rayon का फॉर्मेशन होता है। Rayon is produce as follows. अब पूरी प्रोसीजर बताया जा रहा है। Wood pulp is dissolved in alkaline solution of sodium hydroxide solution. Sodium hydroxide solution में वुड पल्प को जो है डिसॉल्व किया जाता है। डिसॉल्व करने के बाद क्या होता है, एक स्टिकी लिक्विड बन जाता है। वुड पल्प आपने लिया, सोडियम हाइड्रोक्साइड सोल्यूशन लिया, उसमें मिक्स कर लिया, डिसॉल्व कर लिया। तो डिसॉल्व करने के बाद में जो प्रोडक्ट आया है वो काफ़ी स्टिकी होता है, तो जो स्टिकी लिक्विड आपको मिला है उसको हम कहते हैं विस्कोस। अब इस विस्कोस को एक मेटेलिक सिलेंडर होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि एक मेटेलिक सिलेंडर होता है कुछ इस तरीके का, ठीक है, और उसके एंड में बहुत सारे छोटे छोटे से होल्स होते हैं। तो आपने क्या किया, वुड पल्प लिया जिसके पास सेल्यूलोज था, उसको आपने sodium hydroxide solution alkaline solution में आपने डिसॉल्व करवा दिया, तो जो लिक्विड निकल के आया है वो काफ़ी स्टिकी होता है। अब इस स्टिकी लिक्विड को हम कहते हैं विस्कॉस, और इस विस्कॉस को हम एक मेटेलिक सिलेंडर जिसके एंड में बहुत सारे छोटे छोटे से होल्स प्रेजेंट हैं उसमें से जो है पास करवाया जाता है और काफ़ी फोर्स और प्रेशर के से पास करवाया जाता है। तो जब विस्कॉस इस मेटेलिक सिलेंडर के पतले पतले होल्स से, छोटे छोटे होल्स से निकलता है तो फाइबर्स के फॉर्म में निकलता है, थ्रेड्स के फॉर्म में निकलता है, ठीक है। फिर इसके बाद में क्या बोला, viscose is forced to pass through the tiny holes of a metallic cylinder into a solution of sulphuric acid when a silk like thread of rayon is formed. अब क्या हुआ, जब आपने मेटेलिक सिलेंडर से इसको पास करवाया विस्कोस को, तो आपको कुछ फाइबर्स मिले। अब इन फाइबर्स को जो है सल्फ्यूरिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड से जो है ना ट्रीट करा जाता है। देखो इधर पे कुछ इस तरीके का आपको जीआईएफ देखने को मिलेगा।
यहाँ पे आप देख रहे हैं कि सल्फ्यूरिक एसिड रखा हुआ है, ठीक है। इस सल्फ्यूरिक एसिड में हम क्या कर रहे हैं, अब विस्कोस को जब हमने सिलेंडर से पास किया तो जो हमें फाइबर्स मिले थे उन फाइबर्स को जो है हम पास करवा रहे हैं, फाइबर्स को ट्रीट करवा रहे हैं। विस्कोस को जब मेटेलिक सिलेंडर से पास करवाए तो फाइबर्स मिले। अब इन फाइबर्स को हम डाल रहे हैं डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड में, तो देखो आपको ये थ्रेड बनता हुआ नजर आ रहा होगा। ये थ्रेड क्या है, ये है आपका rayon फाइबर। आई आपको बात समझ में? तो कुछ इस तरीके से देखो rayon फाइबर का फॉर्मेशन हो रहा है। जैसे ही आप विस्कोस को विस्कोस से निकलने वाले थ्रेड को आप डालोगे कहाँ, सल्फ्यूरिक एसिड में। तो सल्फ्यूरिक एसिड के साथ ट्रीट करने के बाद क्या होता है, rayon फाइबर आ जाता है। Since rayon is made from naturally occurring polymer cellulose present in wood pulp, therefore rayon is neither a fully synthetic fiber nor a fully natural fiber. जैसे कि मैंने आपको बताया कि ना ही ये completely natural fiber है, ना ही ये completely synthetic fiber है। It is a semi synthetic fiber. क्यों? क्योंकि माना केमिकल्स का यहाँ पे यूज़ हुआ है, लेकिन जो ओरिजिनल जो शुरुआत का जो आप बोल सकते हो कि जो रॉ मटेरियल है वो कैसा है, नेचुरल है, that is cellulose, जो कि वुड पल्प से मिला है। Rayon is different from truly synthetic fibers because it is obtained from a natural material, wood pulp. Though rayon is obtained from a natural resource, wood pulp, yet it is said to be a man-made fiber. This is because बहुत सारे केमिकल ट्रीटमेंट को जो है ना यूज़ किया गया है वुड पल्प के ऊपर, सेलुलोज के ऊपर। तो बेसिकली आप बोल सकते हो कि rayon क्या है, मैनिपुलेटेड सेल्यूलोज है। सेल्यूलोज को मैनिपुलेट करते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड, सल्फ्यूरिक एसिड के साथ ट्रीट करते हैं, तब जाकर के rayon बनता है। Rayon fiber is chemically identical to cotton but it has a shine like silk. Cotton जैसा इसका टेक्सचर होता है लेकिन सिल्क जैसी शाइन होती है और सस्ता तो होता ही है। Since rayon resembles silk in appearance, therefore rayon is also called artificial silk. Rayon is cheaper than natural silk, obviously बात है, and can be woven into silk like silk fibers. जैसे silk fibers को um, वीव किया जा सकता है, वैसे ही rayon के फाइबर्स को भी किया जा सकता है। Rayon can be dyed in variety of colours. Rayon के कई सारे कलरफुल कपड़े जो है ना बनते हैं। क्यों? क्योंकि आप बोल सकते हो कि बहुत सारे कलर्स जो है ना rayon आप बोल सकते हो कि शेड्स में Available होता है। फिर इसके बाद में rayon को अगर आप वूल में, नेचुरल वूल के साथ अगर मिक्स कर दो, यानी कि आप बोल सकते हो कि देखो प्योर rayon के कपड़े बनाए जाते हैं क्योंकि उसको डाई कर देंगे rayon को तो आपको बहुत सारे शेड्स मिल जाएंगे, जितने कलर्स मिलेंगे उतने कलरफुल कपड़े बनेंगे तो हमारे लिए अच्छा होगा। इसके अलावा rayon को अलग अलग कॉम्बिनेशन के साथ भी यूज़ किया जाता है। फॉर एग्जांपल अगर आपने वूल मिला दिया है rayon के साथ तो आपके पास जो है ना सॉफ्ट सा कारपेट आ जाएगा। अगर आपने rayon को कॉटन के साथ मिला दिया है तो आपके पास जो है बेडशीट्स आ जाएंगी। तो वही सब बताया गया है यूजेस ऑफ rayon में कि rayon is used in textile industry for making clothes like saris, blouses, dresses, socks etcetera. Rayons को अगर जब हम मिक्स करते हैं कॉटन के साथ तो बेडशीट वगैरह, कर्टेन्स, ब्लैंकेट्स वगैरह बन जाते हैं। वूल के साथ अगर मिक्स करेंगे तो कारपेट्स बन जाएंगे। Rayon is used in medical field for making bandages and surgical dressing. जो बैंडेजेस आप लगाते हो ना आ, मोच आ जाने के टाइम पे, वो सब rayon के ही बने होते हैं। Rayon is used in tyre industry for manufacture of tyre cord. तो टायर कॉर्ड की मैन्युफैक्चरिंग में भी rayon का यूज़ होता है, यानी कपड़े से लेकर के टायर कॉर्ड की मैन्युफैक्चरिंग तक सब में rayon यूज़ होता है। ठीक है, तो ये कहानी थी किसकी, पूरे हमारे rayon की। यहाँ पे आप इमेजेस से याद रख सकते हो कि किस तरीके से rayon से बेडशीट बन सकती है, बैंडेजेस बन सकती है, ब्यूटीफुल कलरफुल ड्रेसेस बन सकती हैं। ठीक है, तो इस सेशन के लिए बस इतना ही। आज मुझे आपको ये बताना था कि एग्जैक्टली synthetic fibres क्या होते हैं और एक सिंथेटिक फाइबर को हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि वुड पल्प के बारे में लिखा गया है कि एक सॉफ्ट, अ, और गीला मांस होता है या फाइबर्स होते हैं जो कि वुड से मिलता है, और wood pulp contains a large amount of natural polymer called cellulose. ठीक है, तो आज हमने बात करी किसकी, synthetic fibres की, और हमने बात करी rayon की कि rayon की मैन्युफैक्चरिंग कैसे होती है, कैसे हम rayon को सेमी सिंथेटिक फाइबर बोल सकते हैं, ना ही ट्रूली नेचुरल फाइबर और ना ही कम्प्लीटली सिंथेटिक फाइबर। क्यों? क्योंकि rayon को बनाने के लिए सेल्यूलोज चाहिए, जो कि कहाँ में मिलेगा, वुड पल्प में मिलेगा। फिर सेल्यूलोज को मैनिपुलेट किया जाता है, केमिकल्स के साथ ट्रीट किया जाता है और तब जा कर के rayon का फॉर्मेशन होता है, rayon fibres मिलते हैं। सबसे पहले तो वुड पल्प को हम ट्रीट कराते हैं alkaline solution, sodium hydroxide solution के साथ। फिर इसके बाद में जो स्टिकी लिक्विड बनता है जिसको हम विस्कॉस कहते हैं, उसको मेटेलिक सिलेंडर्स जिसके एंड पे काफ़ी छोटे-छोटे से होल्स प्रेजेंट होते हैं उसमें से पास करवाया जाता है प्रेशर के साथ, ताकि, अ, जो है ना आपको बहुत फाइन थ्रेड्स मिलते हैं। फिर इन थ्रेड्स को जो है विस्कॉस के थ्रेड्स को सल्फ्यूरिक एसिड में हम ट्रीट करवाते हैं, जिससे कि rayon Fibres फाइनली आ जाते हैं। ठीक है, तो आज के सेशन के लिए बस इतना ही। अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में और वहाँ पे अपने second fibre, second synthetic fibre जिसको हम कहते हैं नायलॉन, उसको डिस्कस करेंगे कि वो एग्जैक्टली क्या होता है, कैसे उसको बनाया जाता है। ठीक है, तो rayon के बारे में इतना ही। आर्टिफिशियल सिल्क, मैनिपुलेटेड सेल्यूलोज और सेमी synthetic Fibres, ये कुछ नाम है rayon की। तो अब आप क्या करेंगे, हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है Magnet Brains डॉट कॉम, उसे विजिट कर लीजिएगा, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं प्रॉपरली playlist में अरेंज्ड। साथ ही साथ सभी टॉपिक्स से वहाँ पे आपको होंगी नोट्स भी available. So do visit our official website Magnet Brains dot com. Till then keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching.